मेरट में एक बार्थी संसनी खेजवारदात सामने आया है जहां मेरट के एक आसी को आसी की करने की सजाए मिला मौत दसल आपको बता दें की मेरट के थाना गंगा नगत चेत्र में एक वेगा नारकार जली वी हालत में मिली थी कार के अंदर एक वियर का कंकाल मिला या देखकर चेत्र में संसनी फैल गया है लेकिन ऐसे में पूरा केट्र बलाइन था पुलिस के गारी की नंबर प्लेश से गारी की मालिक के सिनाथ की तो जिसका नाम संजी निवासी ग्राम जंगेरी थाना मवान उम्र 25 की रुप में हुई वहीं इस मामले में लड़की का नाम सामने आया लड़की पलवम पुरम की रहने वाली है संजीव की परिमिका थी जिसके बाद फुलिस ने लड़की के भाई और पिता को ग्रपतार कर लिया है ग्रपतार का सक्ति से कुछने पर संजीव को मार कर जलाने की बात कबूल कर लिया है परिमिका के परिवार का कहना है कि चंजीू हमारी लड़की के पुषे पड़ा हुआ था लड़की का रिष्टा भी फोन करके तोड़वा दिया जिसे तंग आकर हमें उसे मौत की खाट उतार दिया आदमी भी जला हुआ पूड़ू से मरा हुआ मिला था गाड़ी के नमर प्लेट के अधार पे उस व्यक्त की पाचान की गई अब फिर आगे जब पूरी चान मिन की गई तो पाया गया कि वो लड़का एक उस लड़के का एक लड़की से प्रेम प्रसंग था जिसके लिए वो उस लड़की के घर पे गया हुआ था और वहां पे उसने सरब पी थी और उसी लड़की के परिजनों दोरह उसकी हत्या करके उसकी सवक की सिनाक्त मिटाने के लिए के उद्देश से उसी के गाड़ी में रखके गाड़ी ले आके वहाँ पे जला दिये थे इसमें दो आरोपी पकड़े गए उन्होंने अपना जुन का इकबाल किया है और उन्होंने कहा कि बदनामी के डर्शे कि मेरे घर बार बार आता था सराप पिता था और प्रेम हुआ हुआ है तो सव का हम डियर्ने टेस्ट भी करा रहे हैं और साथ ही भी ओपिनियन ले रहे हैं कि सव मेल का था या फिमेल का था और कितनी एज गुरूप का था ताकि इसकी सिनाक्त पुक्ता की जा सके और इस प्रकार बहुत 24 घंटे के अंदर इस संसनी खेस अत्याका के को लाशा वगनार पुलिस्ट और कि अगया